ऐसे दल, दल बदलू नेताओं को क्या कहोगे आप?
वो तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ जी। बोरी में सामान वही है, सिर्फ ऊपर का लेवल चेंज हुआ है। आलू तो वही है सड़े हुए, जो लोग खा नहीं सकते, काम नहीं कर सकते, लेवल लेवल चेंज हुआ, ये सारे के सारे आप सबको पता।
बार कह रही कि उचाना की सरकार है जो बहुत सारे कैंडिडेट निर्दलीय भी बहुत सारे खड़े, लेकिन उन्होंने कहा कि कांग्रेस की लहर बन रही, उस लहर के बीच में आप अपनी जगह कैसे बनाओगे ये बता दो।
कांग्रेस की लहर नहीं बन रही जी। आज से दस साल पहले कांग्रेस की सरकार थी, लोगों ने कांग्रेस से तंग आके बीजेपी को लेके आए, जनता ने सबने देखा है। एक बार बीजेपी सरकार, एक बार जेजेपी सरकार, एक बार कांग्रेस सरकार, ये दो तीन पार्टियां हैं, इन्होंने रल मिलकर, नेता वही हैं, एक बार कांग्रेस में चले गए, एक बार बीजेपी में चले गए। बोरी के अंदर सामान वही है, सिर्फ लेवल बदली हुआ है। तो
जन प्रचार की हाँ जी।
तो लेवल बदली हुआ है, जनता ने देख लिया है, क्योंकि ये राजनीतिक घराने वाले लोग हैं, वो राजनीति के दलदल को साफ किया है, गंदगी को साफ किया है। उस गंदगी को साफ करने के लिए, उस दलदल को साफ करने के लिए हम ये राजनीतिक मैदान में आए हैं। और आपने यहाँ उचाना में आकर हमने देखा कि इस प्रकार से राजनीतिक दलों ने लूट पाट मचाई हुई है। हम नौकरी करते करते आम आदमी पार्टी के।
राम राम जी सारा नमः थारी गिल्ला PREETI KOTH और फिलहाल भी मैं उचाना में मौजूद हूँ और आप सभी ने पता है कि चुनाव का जो बिगुल है वो बज चुका है। अभी चुनाव की जो तारीख है वो घोषित कर दी गई है चुनाव आयोग के द्वारा। फिलहाल मेरी गिल्ला पवन फौजी जी मौजूद है। आम आदमी तो है जो ये टिकट मिले गई इनकी तो कन्फर्म है। बातचीत करांगे उचाना में, मतलब एक फौजी आदमी, रिटायर्ड फौजी शायद है ना जी, हाँ, तो बातचीत करांगे। देश की सेवा इनने करी, बहुत कर ली, अभी समाज सेवा के लिए चुनावी मैदान में उतरे हैं, समाज के लिए जो आगे आए हैं, बातचीत करांगे। क्या सोच कर है जो इन राजनीतिक में है जो अपने पैर रखा है, तो बातचीत करेंगे। और अभी बीजेपी सरकार की बात करी जाए और अन्य पार्टियों की बात करी जाए, मतलब बहुत सारे कैंडिडेट है जो खड़े हो रहे हैं, ये अपने आप ने कहाँ पर देखे, कितना मजबूत ये अपना अपना माने। नमस्कार सर।
नमस्कार जी प्रीति जी, सबसे पहले तो आपके दर्शकों को मैं नमस्कार करता हूं। और आपने पूछा कि फौजी आदमी हो, पहले हमने देश सेवा करी, अभी समाज सेवा के लिए उतरे हैं। देश सेवा करने के बाद यहाँ उचाना में आकर हमने देखा कि इस प्रकार से राजनीतिक दलों ने लूट पाट मचाई हुई है। हम नौकरी करते करते आम आदमी पार्टी के सच्चे सिपाही, वहाँ भी हमने दिल्ली में आम आदमी पार्टी का काम देखा। अरविंद केजरीवाल की नीतियों से खुश होकर हम आम आदमी पार्टी से जुड़े थे। जिस प्रकार से आम आदमी पार्टी यानी कि अरविंद केजरीवाल जी ने दलदल को, राजनीति के दलदल को साफ किया है, गंदगी को साफ किया है, उस गंदगी को साफ करने के लिए, उस दलदल को साफ करने के लिए हम ये राजनीतिक मैदान में आए हैं। और आपने बीजेपी की, जेजेपी की और एनएलओ, दूसरी अन्य पार्टियां हैं, हम कहाँ पर खड़े हैं? यहाँ हमारे मुकाबले में कोई भी पार्टी का या कोई भी कैंडिडेट नहीं है, क्योंकि यहाँ एक तरफा माहौल होने जा रहा है। सारे उचाना की जनता ने सबने देखा है, एक बार बीजेपी सरकार, एक बार जेजेपी सरकार, एक बार कांग्रेस सरकार, ये दो तीन पार्टियां हैं, इन्होंने रल मिल कर, नेता वही हैं, एक बार कांग्रेस में चले गए, एक बार बीजेपी में चले गए, बोरी के अंदर सामान वही है, सिर्फ लेवल बदली हुआ है। तो
जन प्रचार के, हाँ जी,
तो लेवल बदली हुआ है, जनता ने देख लिया है, क्योंकि ये राजनीतिक घराने वाले लोग हैं, इन्होंने अपना फायदा उठाने के लिए, उचाना का सर्वनाश करने के लिए ये तुले हुए हैं। तो आने वाले समय में आम आदमी पार्टी की दो जगह सरकार है, दिल्ली और पंजाब में। जिस प्रकार से जनहित के काम करे, चाहे बिजली की बात हो, चाहे स्वास्थ्य की बात हो, चाहे शिक्षा की बात हो, चाहे कर्मचारियों की, व्यापारियों की, महिलाओं की, मजदूरों की, हर वर्ग के फ़ायदे के लिए अरविंद केजरीवाल जी काम करते हैं। और ये दूसरी पार्टियां तो आपने देखा होगा, ऐसा कोई भी वर्ग नहीं बचा होगा जिसने आंदोलन नहीं किया हो, जिसके ऊपर बीजेपी सरकार ने डंडे ना बरसाए हों। सबसे छोटी इकाई सरपंच होते हैं, ग्राम का मुखिया होता है, गांव का मुखिया होता है, गांव के मुखियों के ऊपर भी डंडा चलाने का काम बीजेपी सरकार ने किया है। और ये चुनाव आगे हैं, अब जनता दिखा देगी इन लोगों को किस प्रकार से लोगों के बीच में जाएंगे।
जनसंपर्क के लिए भी जारी हो गए और डोर टू डोर भी आप कर रहे होगे, लोगों का कितना समर्थन है जो आपको मिल रहा है?
बिल्कुल भरपूर प्यार मिल रहा है, लोगों ने मन बना लिया है, भाई हमने ये राजघरानों को देख लिया है, एक बार देवीलाल का पोता, एक बार छोटू राम का दोता, हमने सबके दोते पोतों को देख लिया। अब के अपने आम घर के बेटे पोते की बारी है, अब की बार आम घर के बेटे को बना के विधानसभा में भेजेंगे। इन्होंने लो, लोगों ने मन बना लिया।
अगर जनता के द्वारा आप चुन लिए गए, चयनित कर लिए गए और आने वाले समय में जो आप विधायक के रूप में कार्यरत हो गए, तो आपके प्रमुख काम क्या रहेंगे शिक्षा के ऊपर, स्वास्थ्य के ऊपर, रोजगार के ऊपर? देखो हरियाणा अपना है जो मतलब बेरोजगारी में नंबर वन हो गया है,
ऐसा है जी, आम आदमी पार्टी जो कहती है वो करती है, गारंटी देती है, वादे नहीं करती। शिक्षा के ऊपर सबसे पहले काम करेंगी, स्वास्थ्य के ऊपर काम करेंगी, महिलाओं की सुरक्षा के लिए काम करेंगी, महिलाओं को हज़ार रुपये देने की बात है उसके ऊपर काम करेंगे, महिलाओं का किराया माफ़ करने की बात करेंगे, बिजली के बिल माफ़ करने की बात करेंगे, और भी अन्य, चाहे किसानों के मुद्दे हैं, चाहे जवानों के मुद्दे हैं, चाहे मजदूरों के मुद्दे हैं, हर वर्ग के ऊपर आम आदमी पार्टी काम करेगी। उचाना के अंदर सबसे पहले कॉलेज नहीं है, कॉलेज बनवाने का काम आम आदमी पार्टी करेगी। उसके बाद स्टेडियम नहीं है, बस स्टैंड आपने देखा होगा, सिर्फ नाम नाम का बस स्टैंड है, वहाँ कोई बस नहीं रुकती है, ताला लग रहा जी, बिल्कुल सही बात है।
ताला लग रहा है।
उसके बाद पीने की पानी की व्यवस्था यहाँ नहीं है, सीवरेज का पानी और जो पीने का वाटर सप्लाई का पानी वो मिले हुए हैं दोनों। लोगों ने बहुत कंप्लेंट कर ली, सीएम विंडो पे भी डाल लिया, आज तक उसका समाधान नहीं हुआ। दस साल से लोग गंदा पानी पी रहे हैं। इन सारी जो सुविधा लोगों को नहीं मिल रही, वो सारी की सारी सुविधाएं जन मुहैया करवाई जाएंगी।
उसकी फंडिंग कहाँ तो होगी जी, कैसे होगी वो बता दो।
फंडिंग नहीं होती जी, ये लोग टैक्स देते हैं, लोगों का टैक्स का पैसा है। जो सरकार किसके पैसे से चलती है? लोगों के टैक्स के पैसे से सरकार चलती है। वो लोगों को जो टैक्स का पैसा है वो फंडिंग नहीं होगा, उस लोगों के टैक्स के पैसे को सही रूप दिया जाएगा।
अब की बार कह रही कि उचाना की सरकार है, जो बहुत सारे कैंडिडेट निर्दलीय भी बहुत सारे खड़े, लेकिन उन्होंने कहा कि कांग्रेस की लहर बन रही, उस लहर के बीच में आप अपनी जगह कैसे बनाओगे ये बता दो।
कांग्रेस की लहर नहीं बन रही जी। आज से 10 साल पहले कांग्रेस की सरकार थी, लोगों ने कांग्रेस से तंग आके बीजेपी को लेके आए थे। अब बीजेपी को छोड़ के फिर कांग्रेस को ले आए, फिर लोगों को क्या फ़ायदा होगा? इन्होंने कहा, लोगों ने देखा है, दिल्ली में काम देखे हैं अरविंद केजरीवाल जी के, पंजाब में काम देखे हैं, दोनों हमारे पड़ोसी राज्य हैं। उन कामों को देखकर लोग बड़े खुश हैं। इन लोगों से तो तंग आ रहे हैं बुरी तरह से, कांग्रेस हो चाहे बीजेपी हो। अब की बार लोगों ने मन बना लिया है, हरियाणा के लाल अरविंद केजरीवाल को हरियाणा में लेकर आएंगे, अर-, अरविंद केजरीवाल की सरकार बनाएंगे और दिल्ली और पंजाब की तरह उन्हीं कामों का लुत्फ उठाएंगे।
बहुत सारे कैंडिडेट है, देखो दल बदलू हुए हैं, कभी उस पार्टी में चले जाओ तो कभी उस पार्टी में चले जाओ, मतलब ऐसे दल, दल बदलू नेताओं को क्या कहोगे आप?
वो तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ जी, बोरी में सामान वही है, सिर्फ ऊपर का लेवल चेंज हुआ है। आलू तो वही है सड़े हुए, जो लोग खा नहीं सकते, काम नहीं कर सकते, लेवल लेवल चेंज हुआ, ये सारे के सारे आप सबको पता। आने वाले चुनाव में इन राजघरानों को सबक सिखाना है। दिल्ली और पंजाब के कामों को देखकर आम आदमी पार्टी की हरियाणा के अंदर सरकार बनानी है। बदलेंगे हरियाणा, बदलेंगे उचाना। अब की बार उचाना में आम आदमी पार्टी का विधायक होगा। लोगों की जन जन की आवाज़ है। और लोगों को मैं अंत में एक बार फिर कहना चाहता हूँ, आपने सभी को देख लिया, एक भी आपके बीच में ऐसा नहीं पार्टी आकर बोल सकती भाई हमको मौका नहीं मिला। सबको आपने मौका दिया है। आपके बीच में आम आदमी पार्टी वाले एक मौका मांगने के लिए आ रहे हैं। एक बार मौका देने के बाद हम दोबारा आपके बीच में जाएंगे तो ये छाती ठोक के बोलेंगे हमने काम किया है तो वोट दे दो, वरना वोट नहीं देना। इन दूसरी पार्टियों में ताकत नहीं है। लोगों के बीच में जाकर ये बोल दें हमने काम किया है तो वोट दे दो, वरना वोट नहीं देना। इनकी सबकी जमानत जब्त हो। हम तो पंजाब में भी, दिल्ली में भी देखा होगा आपने, अरविंद केजरीवाल जी स्टेज पे जाकर बोलते हैं हमने काम किया है तो वोट दे दो, वरना वोट नहीं देना, क्योंकि हम कट-, ईमानदारी के साथ अपना काम कर रहे हैं।
ठीक है सर, धन्यवाद। और रक्तदान शिविर का और बता दो।
बिल्कुल, मैं सभी आपके दर्शकों को बताना चाहता हूँ, 23 तारीख को 2 दिन बाद आम आदमी पार्टी कार्यालय मेन रोड ट्रंक मार्केट में रक्तदान शिविर लगाने जा रहे हैं। सभी दर्शकों से अनुरोध है, रक्तदान महादान सबसे बड़ा दान है, इसके अंदर आप अपनी भागीदारी दिखाइए। जो भी ब्लड देने वाले साथी होंगे उनको सम्मान के रूप में हेलमेट भी दिया जाएगा, क्योंकि हेलमेट भी एक सुरक्षा का यंत्र है, आपको पता होगा, क्योंकि बड़े दुर्घटना होती है और हमारे सैनिकों को कोई आने जाने वाला एक्सीडेंट हो जाता है, खून की ज़रूरत पड़ती है, हमारे ब्लड कैंपों में खून की कमी हो रही है, तो उस कमी को पूरा करने के लिए आप सभी साथियों से मेरा अनुरोध है, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पहुंचकर आप रक्तदान कीजिए। अंत में फिर रक्तदान महादान। जय हिंद, वंदे मातरम।
ठीक है सर, धन्यवाद। तो भाई फिलहाल फ्रेम में आप मेरे के पवन फौजी ने देख लो, देश की सेवा कर कर अभी ये सामाजिक सेवा करने खातर राजनीतिक में जो इन्हें पैर रख दिया भाई, और आम आदमी तो ये चुनाव की जो तैयारियां कर रहे हैं, तो आपकी क्या राय है इस वीडियो के प्रति? आप ना आपकी राय है जो सब कमेंट के जरिए ज़रूर रखनी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। और भाई उचाना में आप कौन सा चेहरा देखना चाहो भाई कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दियो।